हेलो दोस्तों, Drishti IAS के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है और आज हम पीटी स्पेशल प्रोग्राम के अंतर्गत previous year paper डिस्कशन पर फिर से चर्चा करने वाले हैं। तो आइए आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं और देखते हैं हमारे पहले प्रश्न को। प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमारे कथन है, एशियाई शेर प्राकृतिक रूप से सिर्फ भारत में पाया जाता है। दो कूबड़ वाला ऊंट प्राकृतिक रूप से सिर्फ भारत में पाया जाता है। एक सींग वाला गेंडा प्राकृतिक रूप से सिर्फ भारत में पाया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा से कथन सही है और है? केवल एक, केवल दो, एक और तीन, एक, दो और तीन। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, एशियाई शेर प्राकृतिक रूप से सिर्फ भारत में पाया जाता है। भारत में गिर नेशनल पार्क गुजरात इसका प्रमुख आवासीय क्षेत्र है। दो कूबड़ वाला ऊंट भारत लद्दाख क्षेत्र के अतिरिक्त मंगोलिया, चीन, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्की, रूस तथा तुर्कमेनिस्तान क्षेत्र में पाया जाता है। एक सींग वाला गेंडा प्राकृतिक रूप से मुख्यतः भारत व नेपाल में पाया जाता है। इसके अतिरिक्त यह भूटान में भी पाया जाता है, यानी यहाँ पर केवल एक विकल्प ही सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में ताप अपघटन और प्लाज्मा गैसीकरण शब्दों का उल्लेख किया गया है? हमारे ऑप्शन है दुर्लभ रेयर भूतत्वों का निष्कर्षण, प्राकृतिक गैस निष्कर्षण प्रौद्योगिकी, हाइड्रोजन ईंधन आधारित ऑटोमोबाइल, अपशिष्ट से ऊर्जा प्रौद्योगिकी। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, ताप अपघटन और प्लाज्मा गैसीकरण एक नवीन आधुनिक प्रौद्योगिकी है जो अपशिष्ट से ऊर्जा प्रौद्योगिकी से संबंधित है। उल्लेखनीय है कि ताप अपघटन यानी थर्मल पायरोलिसिस तथा प्लाज्मा गैसीकरण में पहले से अधिक स्वच्छ व किफायती ऊर्जा उत्पादन के लिए अपशिष्टों का पुनर्चक्रण किया जाता है। इस नवीन प्रौद्योगिकी से विशेषकर अपशिष्टों के दहन से होने वाले प्रदूषण को कम करने के साथ ऊर्जा भी उत्पादित की जा सकती है। इसके अतिरिक्त अपशिष्टों को उच्च तापमान पर सीमित ऑक्सीजन उपलब्धता में गर्म किया जाता है, जिससे इनका ठोस, तरल व गैस में विघटन हो जाता है। पुनः इन तरल और गैसीय तत्वों को जलाकर ऊर्जा पैदा की जाती है। अतः विकल्प डी इस प्रश्न का सही जवाब है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अगस्त्यमाला जीव मंडल रिजर्व में आते हैं? हमारे ऑप्शन है निवयार, पेपारा और शेंदुरने वन्य प्राणी अभ्यारण्य और कलाकड़ और कलाकड़ मुंदुथुराई बाघ रिजर्व। अगला ऑप्शन है मुदुमलाई सत्यमंगलम और वायनाड वन्य प्राणी अभ्यारण्य और Silent Valley National Park, Kaundilya Gundla Brahmeshwar और पापीकोंडा वन्य प्राणी अभ्यारण्य और मुकुर्थी नेशनल पार्क, कावल और श्री वेंकटेश्वर वन्य प्राणी अभ्यारण्य और नागार्जुन सागर श्री शैलम बाघ रिजर्व। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, अगस्त्यमाला जैवमंडल रिजर्व दक्षिण भारत में स्थित एक महत्वपूर्ण जैवमंडल रिजर्व है। यह तमिलनाडु के तिरुनेलवेली व कन्याकुमारी तथा केरल के तिरुवनंतपुरम, कोलम व पत्तनमतिट्टा जिले में विस्तृत है। इसके अंतर्गत नेबनार, पेपारा, एवं वायनाड वन्य प्राणी अभ्यारण्य जो कि केरल में है तथा कलाकड़ मुंदुथुराई वाघ रिजर्व को यूनेस्को के International Coordinating Council of Man and Bio Reserve Programme द्वारा विश्व जैवमंडल रिजर्व का दर्जा दिया गया है। इस प्रश्न में विकल्प ए सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। समुद्री कच्छपों की कुछ जातियां शाकभक्षी होती हैं। मछली की कुछ जातियां शाकभक्षी होती हैं। समुद्री स्तनपायियों की कुछ जातियां शाकभक्षी होती हैं। सांपों की कुछ जातियां सजीव प्रजनक होती हैं। उपरोक्त में से कौन से कथन सही हैं? केवल एक तीन, केवल दो तीन चार, केवल दो चार, एक दो तीन और चार। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी। समुद्री कच्छपों की कुछ जातियां शाकभक्षी तथा कुछ जातियां सर्वाहारी होती हैं, जैसे हॉक्सबिल्स जो मुख्यतः प्रवाल भित्तियों पर निर्भर रहते हैं। शाकाहारी मछलियां ऐसी मछलियां हैं जो पौधे पर निर्भर रहती हैं, जैसे सर्जन फिश और पैरट फिश। महासागरों में लाखों जीव निवास करते हैं, जिनमें ज्यादातर मांसाहारी होते हैं। इन जीवों में से कुछ जीव जैसे मैनेटेस तथा डगोंग शाकाहारी होते हैं। ये समुद्री पौधे और शाक खाते हैं। सर्प जो कि जीवित पुत्रिका होते हैं, अपने विकासशील युवा को नाल और जर्दी थैली के माध्यम से पोषण देते हैं, लेकिन कुछ सरीसृपों में अत्यधिक असामान्य है, जैसे बुआ कंस्ट्रक्टर और ग्रीन एनाकोंडा सजीव प्रजनक के दो उदाहरण हैं। ये युवा रहते हैं जो विकास के किसी भी चरण में शामिल नहीं होते हैं। अतः सभी कथन सत्य हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। वन्य प्राणी और प्राकृतिक निवास स्थल। वन्य प्राणियों की बात करें तो नीले मीन पक्ष वाली महाशीर कावेरी नदी, इरावदी डॉल्फिन चंबल नदी, मोरचाब रस्टी चित्तीदार बिल्ली पूर्वी घाट। उपर्युक्त में से कौन से युग्म सुमेलित हैं? केवल एक दो, केवल दो तीन, केवल एक तीन, एक दो और तीन। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी। नीले मीन पक्ष वाली महाशीर एक मछली है जो सिप्रिनिडाड कुल की टॉर नियोलिसियोइयस तथा नजीरीटोर प्रजाति की मछलियों का सामान्य नाम है। यह मछली भारत, मलेशिया तथा इंडोनेशिया आदि में पाई जाती है। यह व्यावसायिक रूप से महत्वपूर्ण मछली है। यह मछली इस वर्तमान में संकटग्रस्त है और इसके लुप्त होने का डर है। यह मुख्यतः नर्मदा और कावेरी नदी में पाई जाती है। इरावदी डॉल्फिन ओरकेला ब्रेविरोस्ट्रिस समुद्र के तटों के पास बंगाल की खाड़ी और दक्षिण पूर्व एशिया की नदियों और समुद्र तटों में निकटवर्ती उपखंडों में पाई जाने वाली समुद्री डॉल्फिन की एक यूरिफलाइन प्रजाति है। इस प्रजाति का नाम म्यांमार वर्मा की प्रमुख नदी इरावदी के नाम पर पड़ा है। मोरयाभ चित्तीदार बिल्ली प्रियोनेलुरस रुबिनोजीनस बिल्ली परिवार के सबसे छोटे सदस्यों में से एक है। यह भारत के पूर्वी घाट, श्रीलंका और नेपाल के पश्चिमी तराई इलाके में पाई जाती है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, पर्यावरण में निर्मुक्त हो जाने वाली सूक्ष्म मणिकाओं माइक्रोबीड्स के विषय में अत्यधिक चिंता क्यों है? हमारे ऑप्शन हैं, ये समुद्री पारितंत्रों के लिए हानिकारक मानी जाती हैं, ये बच्चों में त्वचा कैंसर होने का कारण मानी जाती हैं, ये इतनी छोटी होती हैं कि सिंचित क्षेत्रों में फसल पादपों द्वारा अवशोषित की हो जाती हैं, अक्सर इनका इस्तेमाल खाद्य पदार्थों में मिलावट के लिए किया जाता है। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए।
माइक्रोबीड्स की बात करें तो माइक्रोबीड्स या माइक्रोप्लास्टिक प्लास्टिक के अंश या रेशे हैं जो बहुत छोटे होते हैं। इनका आकार सामान्यतः एक मिलीमीटर से कम होता है। ये सीवर से बहकर सागरों और महासागरों में पहुंच जाते हैं तथा पर्यावरण में प्लास्टिक की समस्या में इजाफा करते हैं। ये जल प्रदूषण में वृद्धि करते हैं और इनमें जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में व्यवधान उत्पन्न करने की क्षमता होती है। अपने छोटे आकार के कारण अपशिष्ट जल उपचार निस्यंदन प्रणाली से भी पार हो जाते हैं। ये मुख्यतः समुद्री पारितंत्रों के लिए हानिकारक माने जाते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, हाल ही में हमारे देश में हिमालयी बिच्छू बूटी जिरार्डीनिया डाइवर्सिफोलिया के महत्व के बारे में बढ़ती हुई जागरूकता थी, क्योंकि यह पाया जाता है कि यह प्रति मलेरिया और औषध का संधारणीय स्रोत है, यह जैव डीजल का संधारणीय स्रोत है, यह कागज उद्योग के लिए लुगदी का संधारणीय स्रोत है, यह वस्तु तंतु का संधारणीय स्रोत है। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, डिराडीनिया डाइवर्सिफोबिया। यदि हम बात करें डिराडीनिया डाइवर्सिफोबिया की तो इसे आमतौर पर हिमालयी बिच्छू बूटी या नीलगिरी बिच्छू बूटी के नाम से जाना जाता है। यह मुख्यतः खुली वन भूमि, नदी के किनारों, नेपाल में नम निवास और भारत के हिमालयी भागों जैसे उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में बहुतायत में पाया जाता है। इसका पौधा एक झुरमुट के रूप में बढ़ता है और प्रत्येक झुरमुट में कई तने होते हैं। इन तनों में अद्वितीय गुणवत्ता का वस्त्र तंतु फाइबर होता है जो मजबूत, चिकना और हल्का होता है। यह वस्त्र तंतु का संधारणीय स्रोत है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका या किनका मापन आकलन करने के लिए उपग्रह चित्रों, सुदूर संवेदी आंकड़ों का इस्तेमाल किया जाता है? किसी विशेष स्थान की वनस्पति में पर्णहरित का अंश, किसी विशेष स्थान के धान के खेतों में से ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन, किसी विशेष स्थान का भूपृष्ठ तापमान। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक, केवल दो और तीन, केवल तीन, एक, दो और तीन। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी। सुदूर संवेदन कार्यक्रम प्रयोक्ताओं की आवश्यकताओं के अनुरूप संचालित होता है। वस्तुतः पहला सुदूर संवेदन आधारित कार्यक्रम 1970 में नारियल पेड़ों की जड़ें सूखने की बीमारी की पहचान करने के लिए चलाया गया था। विभिन्न आकाशीय स्पेक्ट्रमी एवं कालिक विभेदनों में आंकड़ों को उपलब्ध कराने के लिए आईआरएस उपग्रहों में कई प्रकार के उपकरण लगाए जाते हैं। आईआरएस उपग्रह पृथ्वी पर अंतरिक्ष से नजर रखते हैं तथा भूमि, महासागर, वायुमंडल एवं पर्यावरण संबंधित पहलुओं के विषय पर व्यवस्थित सूचनाएं उपलब्ध कराते हैं। ये सूचनाएं केंद्र सरकार व राज्य सरकारों को भोजन तथा जल सुरक्षा, पर्यावरण तथा पारिस्थितिकी प्रणाली, मौसम व जलवायु की समझ, प्राकृतिक संसाधनों की देखरेख और प्रबंधन तथा विकास क्रियाकलापों का नियोजन, देखरेख, आपदाओं की रोकथाम व प्रबंधन तथा सुशासन के लिए जरूरी होती हैं। सुदूर संवेदी आंकड़ों से हम किसी विशेष स्थान की वनस्पति में पर्णहरित का अंश, किसी विशेष स्थान के धान के खेतों से ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन तथा किसी विशेष स्थान का भूपृष्ठ तापमान आदि ज्ञात कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों पर विचार कीजिए। राज्य हैं छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ओडिशा। उपर्युक्त राज्यों के संदर्भ में राज्य के कुल क्षेत्रफल की तुलना में वनाच्छादन की प्रतिशतता के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा सही आरोही अनुक्रम है?
दो तीन एक चार, दो तीन चार एक, तीन दो चार एक, तीन दो एक चार। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी। भारतीय वन्य सर्वेक्षण द्वारा देश में वन्य क्षेत्र की वस्तुस्थिति से अवगत कराने के लिए वन्य स्थिति रिपोर्ट जारी की जाती है। भारत की वन स्थिति नामक इस रिपोर्ट को देश के वन संसाधनों का आधिकारिक आकलन माना जाता है। भारत सरकार प्रत्येक दो वर्षों में वन सर्वेक्षण करवाती है, जिनमें भारत के भौगोलिक क्षेत्र में वनों से आच्छादित हिस्से का आकलन किया जाता है। इस तरह कुल भौगोलिक क्षेत्र के अनुसार छत्तीसगढ़ चौवालीस दशमलव दो एक प्रतिशत, मध्य प्रदेश तीस दशमलव सात दो प्रतिशत, महाराष्ट्र बीस दशमलव जीरो एक प्रतिशत तथा ओडिशा उनतालीस दशमलव जीरो एक प्रतिशत है तथा पूरे भारत में अवलोकन करें तो लक्षद्वीप नब्बे दशमलव तीन तीन प्रतिशत, मिजोरम छियासी दशमलव दो सात प्रतिशत और अंडमान निकोबार द्वीप समूह इक्यासी दशमलव सात तीन प्रतिशत के साथ क्रमशः प्रथम, दूसरा और तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, मेथेन हाइड्रेट के निक्षेपों के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? भूमंडलीय तापन के कारण इन निक्षेपों में मैथेन गैस का निर्मुक्त होना प्रेरित हो सकता है। मीथेन हाइड्रेट के विशाल निक्षेप उत्तर ध्रुवीय टुंड्रा में तथा समुद्र अधस्थल के नीचे पाए जाते हैं। वायुमंडल के अंदर मीथेन एक या दो दशक के बाद कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीकृत हो जाता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। हमारे ऑप्शन है केवल एक और दो, केवल दो तीन, एक और तीन, दो एक, दो और तीन। इस प्रश्न के सही जवाब की बात करें तो ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही जवाब है, यानी तीनों ही कथन सही है। मीथेन हाइड्रेट बर्फ की एक जालीनुमा पिंजड़े जैसी संरचना होती है जिसमें मीथेन अणु बंद होते हैं। मीथेन हाइड्रेट की विशाल मात्रा आर्कटिक टुंड्रा, उत्तर ध्रुवीय टुंड्रा में तथा समुद्र अधस्थल के नीचे पाई जाती है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण इन निक्षेपों से मीथेन गैस का निर्मुक्त होना प्रेरित हो सकता है। जब मीथेन को मानवजनित रूप से उत्सर्जित किया जाता है तो मीथेन का एक या दो दशक बाद वायुमंडल में ऑक्सीकरण होता है। एक बार ऑक्सीकरण हो जाने के बाद प्रत्येक मीथेन अणु में कार्बन CO2 में बदल जाता है, जो वातावरण में सदियों तक मौजूद रहता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारत में कार्बोफ्यूरेन, मेथिल पैराथियोन, फोरेट और ट्राइएजोफॉस के इस्तेमाल को आशंका से देखा जाता है। ये रसायन किस रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं? हमारे ऑप्शन है कृषि में पीड़कनाशी, संसाधित खाद्यों में परिरक्षक, फल पक्कन कारक, प्रसाधन सामग्री में नमी बनाए रखने वाले कारक। इस प्रश्न का सही जवाब है option A carbofuran, methyl parathion, phorate और ट्राईएजोफॉस इत्यादि रसायन का इस्तेमाल कृषि में पीड़कनाशी के तौर पर किया जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। रामसर सम्मेलन के अनुसार भारत के राज्य क्षेत्र में सभी आर्द्रभूमियों को बचाना और संरक्षित रखना भारत सरकार के लिए अधिदेशात्मक है। आर्द्रभूमि संरक्षण और प्रबंधन नियम 2010 भारत सरकार ने रामसर सम्मेलन की संस्तुतियों के आधार पर बनाए थे। आर्द्रभूमि संरक्षण और प्रबंधन नियम 2010 आर्द्रभूमियों के अपवाह क्षेत्र या जलग्रहण क्षेत्रों को भी सम्मिलित करते हैं, जैसा कि प्राधिकार द्वारा निर्धारित किया गया है। उपर्युक्त में से कौन सा से कथन सही है और है? केवल एक और दो, केवल दो तीन, केवल तीन, एक दो और तीन। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी। कथन एक गलत है क्योंकि रामसर सम्मेलन के अनुसार भारत के राज्य क्षेत्र में सभी आर्द्रभूमियों को बचाना और संरक्षित रखना भारत सरकार के लिए अधिदेशात्मक या बाध्यकारी नहीं है।
आर्द्रभूमि संरक्षण प्रबंधन नियम 2010 भारत सरकार ने रामसर सम्मेलन की संस्तुतियों के आधार पर नहीं बनाए थे, अतः कथन दो गलत है। कथन तीन सही है क्योंकि आर्द्रभूमि संरक्षण प्रबंधन नियम 2010 आर्द्रभूमियों के प्रवाह क्षेत्र या जलग्रहण क्षेत्रों को भी सम्मिलित करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कृषि मृदाएं पर्यावरण में नाइट्रोजन के ऑक्साइड निर्मुक्त करती हैं, मवेशी पर्यावरण में अमोनिया निर्मुक्त करते हैं, कुक्कुट उद्योग पर्यावरण में अभिक्रियाशील नाइट्रोजन यौगिक निर्मुक्त करते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा से कथन सही है और है? केवल एक और तीन, केवल दो और तीन, केवल दो, एक, दो और तीन। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी। कृषि मृदा के द्वारा पर्यावरण में नाइट्रोजन के ऑक्साइड का विमोचन किया जाता है। वर्तमान समय में लगभग दो से चार मिलियन टन विमोचन वैश्विक स्तर पर किया जा रहा है। मवेशियों के द्वारा मूत्र विसर्जन के दौरान अमोनिया गैस निर्मुक्त की जाती है, अतः कथन दो सही है। कुक्कुट उद्योग पर्यावरण में अभिक्रियाशील नाइट्रोजन यौगिक निर्मुक्त करता है, अतः कथन तीन भी सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय वन अधिनियम 1927 में हाल में हुए संशोधन के अनुसार वन्य निवासियों को वन क्षेत्र में उगने वाले बांस को काट गिराने का अधिकार है। अनुसूचित जनजातियों एवं अन्य पारंपरिक वनवासी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006 के अनुसार बांस एक गौण वनोपज है। अनुसूचित जनजाति तथा अन्य पारंपरिक वनवासी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006 वन निवासियों को गौण वनोपज के स्वामित्व की अनुमति देता है। उपरोक्त में से कौन सा से कथन सही है और है? केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल तीन, एक, दो और तीन। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी। भारतीय वन अधिनियम 1927 में हाल में हुए संशोधन के अनुसार वन निवासियों को वन क्षेत्र में उगने वाले बांस को काट गिराने का अधिकार नहीं है, बल्कि गैर वन क्षेत्र में उगने वाले बांस को काट गिराने का अधिकार है, अतः कथन एक गलत है। अनुसूचित जनजातियों एवं अन्य पारंपरिक वनवासियों वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006 के अनुसार बांस, वृक्ष की लकड़ी, स्टंप, बेंत, टसर, कोकून, शहद, मोम, लाख, तेंदू या केंदु के पत्ते, औषधीय पौधे, जड़ी बूटियां, जड़ें, कंद आदि गौण वनोपज हैं और अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पारंपरिक वनवासी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006 वन निवासियों को गौण वनोपज के स्वामित्व की अनुमति देता है, अतः कथन दो और तीन सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 भारत को सशक्त करता है कि वह पर्यावरणीय संरक्षण की प्रक्रिया में लोक सहभागिता की आवश्यकता का और इसे हासिल करने की प्रक्रिया और रीति का विवरण दे। वह विभिन्न स्रोतों से पर्यावरणीय प्रदूषकों के उत्सर्जन या विसर्जन के मानक निर्धारित करे। उपर्युक्त में से कौन सा से कथन सही है और है? केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, ना तो एक और ना ही दो। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी। अधिनियम में पर्यावरण संरक्षण के संबंध में सार्वजनिक भागीदारी के बारे में कोई बात नहीं की गई, अतः कथन एक गलत है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 भारत को सशक्त करता है कि विभिन्न स्रोतों से पर्यावरणीय प्रदूषकों के उत्सर्जन या विसर्जन के मानक तैयार करे, अतः कथन दो गलत है। भारत में ठोस अपशिष्ट प्रबंधन 2016 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है?
अपशिष्ट उत्पादक को पांच कोटियों में अपशिष्ट अलग अलग करने होंगे। ये नियम केवल अधिसूचित नगरीय स्थानीय निकायों, अधिसूचित नगरों तथा सभी औद्योगिक नगरों पर ही लागू होंगे। इन नियमों में अपशिष्ट भराव स्थलों तथा अपशिष्ट प्रसंस्करण सुविधाओं के लिए सटीक और ब्यौरेवार मानदंड उपस्थित हैं। अपशिष्ट उत्पादक के लिए यह आज्ञापक होगा कि किसी एक जिले में उत्पादित अपशिष्ट किसी अन्य जिले में ना ले जाया जाए। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी। यही कथन क्या है, सही है। ठोस अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2016 में अपशिष्ट भराव स्थलों व अपशिष्ट प्रसंस्करण सुविधाओं के लिए ब्यौरेवार मानदंड उपबंधित हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारत में निम्नलिखित में से किसमें एक महत्वपूर्ण विशेषता के रूप में विस्तारित उत्पाद दायित्व आरंभ किया गया था? ऑप्शन है जैव चिकित्सा अपशिष्ट प्रबंधन और हस्तन नियम उन्नीस सौ अट्ठानवे, पुनर्चक्रित प्लास्टिक निर्माण और उपयोग नियम उन्नीस सौ निन्यानवे, ई अपशिष्ट प्रबंधन और हस्तन नियम 2011, खाद्य सुरक्षा और मानक विनियमन 2011। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, ई अपशिष्ट प्रबंधन और हस्तन नियम 2011 के अंतर्गत विस्तारित उत्पादक दायित्व यानी एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी आरंभ किया गया था। ध्यातव्य है कि ई अपशिष्ट प्रबंधन और हस्तन नियम 2011 पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा पेश किया गया था। तो आज के सेशन में इन प्रश्नों के बारे में इतनी ही चर्चा। मिलते हैं अगले सेशन में कुछ खास प्रश्नों के साथ जो कि प्रीवियस ईयर से संबंधित होंगे। तब तक के लिए शुक्रिया।